नमस्कार दोस्तों, और सी के चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल करर का एक बहुत ही खुबसूरत नेट पैटरन लाए हूँ। इसे आप जैन स्वेटर में, लेडिस काडिगन में, जैकेट में, कोटी में, चाहें किसी भी मन्चाहे प्रोजेक्ट में अपलाई कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए चार के मल्टिपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा। ऐसे चार-चार करके गिनें, तो लास्ट में दो फंदा आना चाहिए। तो ये डिजाइन का पहला लाइन है और सामने से, तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी तरफ है, इसे अपनी तरफ लाएंगे और फिर सलाई में एक बार घुमा कर वापस अपनी तरफ। अब दो फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुन लेंगे। नेक्स्ट दो फंदे उल्टे तो पहला फंदा एज इस्टीच है और इन ही चार फंदो को हमें पूरी लाइन में दोराना है उन सलाई में ऐसे चढ़ा के वापस अपनी तरफ लाना है दो फंदो को एक साथ लेंगे उल्टा बुनते हुए दो का एक करना है अगले दो उल्टे उन सलाई में चढ़ा के अपनी तरफ लाएंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे अगले दो फंदे उल्टे और लास्ट में एक फंदा बचेगा उसे हम सीधा बुन लेंगे और सेकेंड रो और रॉंग साइड तो सभी फंदे उल्टा बुन लेंगे थर्ड रो और फ्रंट साइड पहला फंदा एजस्टीच है इसे सीधा बुनेंगे या फिर स्लिप कर लेंगे अब देखिए ये अगला फंदा जाली वाला फंदा है तो उन अपनी ओर करेंगे जाली वाले फंदे को और उसके आगे वाले फं अग्ले दो फंदे एक साथ लेते हुए उल्टा बनेगे जाली वाला फंदा और उसके आगे वाला फंदा हम दो फंदो को उल्टा बनेगे अब देखे इस जाली के पहले ये जो दो फंदे है इने हम ऐसे पहले सलाई में चढ़ा के उन अपनी तरफ लाएंगे और जाली के पहले ये जो दो फंदे है इन दोनों फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुन लेंगे यहां पे हमने दो काएक कर लिया और जाली वाला फंदा और उसके आगे वाला फंदा इन दोनों को हम उल्टा बुनेंगे अब उन सलाई में ऐसे चढ़ा किलाएंगे देखिए जाली वाले फंदे के आगे ये दो फंदे हैं इन दोनों फंदों को हमें दो का एक करना है चाली वाला फंदा और उसके बाद वाला फंदा दोनों फंदों को उल्टा बुलनेंगे अब फिर उन सलाई में ऐसे चला के लाएंगे और ये दो फंदे, देखिए तीन फंदे बचे हैं, तो दो फंदो को एक साथ लेंगे, उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे, लास्ट फंदा या जिस्ती इच है, इसे हम सीधा बुल लेंगे, और रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टें, तो देखिए फ्रैंस, चार ल बाइनो को हमें पूरे स्वेटर में दो राना है, तो फ्रैंस, डिजाइन आपके सामने है, थैंक्स फार वाचिंग